Hello everyone, I am your educator Irshad Ali. In this video tutorial, now we are talking about modification of placoid scale. इससे पहले हमने दो वीडियो में बात की थी किस प्रकार से फिशेस का स्केल होता है और उसके टाइप्स क्या होते हैं। और लास्ट वीडियो हमने बताया था आपको कि इसके कुछ टाइप्स भी होते हैं, एक्स्ट्रा टाइप बच जाते हैं, मॉडिफिकेशन बच जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। सो अगर आप लोगों ने पिछला वीडियो अगर नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
चलिए शुरू करते हैं।
सो, पिछली वीडियो में हमने बात की थी प्लेकॉइड स्केल के बारे में, राइट। अगर हम देखें तो ये रहा वो स्लाइड। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था, गैनोइड स्केल हमने देख लिया था और इसके सारे डायग्राम देख लिए थे। ये कॉस्मॉइड स्केल भी हमने देख लिया था, राइट। प्लेकॉइड स्केल का डेवलपमेंट हमने देखा था, राइट। हमने यहाँ तक पढ़ चुका था, राइट। आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं modification of placoid scale, right. So ये रहा हमारा मॉडिफिकेशन ऑफ प्लेकॉइड स्केल, ठीक है। तो मॉडिफिकेशन का मतलब क्या होता है? जब भी आप देखेंगे मॉडिफिकेशन वर्ड जहाँ भी आपको दिखाई देगा, राइट, ये जो मॉडिफिकेशन वर्ड है इसका मतलब होता है रूपांतरित होना, राइट। तो नंबर वन जो हम पढ़ेंगे सबसे पहले प्लेकॉइड स्केल का जो मॉडिफिकेशन है, रूपांतरण है, वो क्या है? तो सबसे पहला हमारा आता है teeth and stomodeal dentils, right. कुछ फिशेस ऐसी होती हैं, वो कौन सी फिशेस हैं? उनका नाम है कॉन्ड्रिस्थिस, राइट, जिसे हम कार्टिलेजिनस फिशेस भी कहते हैं। तो इनकी और पूरी बॉडी में क्या होता है, entire oral entire oral cavity में प्लेकॉइड स्केल्स पाए जाते हैं, राइट। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे कही जा रही है एंटायर ओरल कैविटी में प्लेकॉइड स्केल्स पाए जाते हैं। अभी तक हमने पढ़ा तो हमने ये नहीं पढ़ा कि प्लेकॉइड स्केल्स पूरी कैविटी में पाया जा रहा है, बट ये वाले केस में क्या है, यहाँ पे इंटायर ओरल कैविटी में हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा प्लेकॉइड स्केल, राइट। और यह जबड़े पर सीक्वेंसली रूप से या क्रमिक रूप से अरेंज रहते हैं, व्यवस्थित रहते हैं। यह दंत के रूप में ट्रांसफॉर्म होते हैं, यानी कि रूपांतरित होते हैं, राइट। तो हम ये कह सकते हैं transform into a tooth, right. अभी इससे आगे बढ़ने से पहले, राइट, इसके आगे बढ़ने से पहले हमें कुछ चीज़ें पता होना चाहिए, राइट। वो चीज़ें हैं क्या? वो चीज़ें गाइस जो है बहुत ही मैटर करती हैं, राइट।
तो पहले हम उन चीज़ों को देख लेते हैं जो चीज़ें हमें पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास एक वर्ड आया है जिसका नाम है क्लास कॉन्ड्रिक्थिक्स, जिसका नाम है क्लास कॉन्ड्रिक्थिक्स, राइट, जिसे हम कार्टिलेजिनस फिशेस भी कहते हैं। तो हमें यहाँ पे पता होना चाहिए कुछ चीज़ें, राइट, वो चीज़ें हैं क्या। नंबर वन हमारा आता है, हमें पता होना चाहिए ये जो क्लास है, राइट, ये जो क्लास है कॉन्ड्रिक्थिक्स, इस क्लास में क्या होता है, 846 स्पीसीज पाई जाती हैं शार्क की एंड रेस की, राइट। और इनका जो डेट है जब ये अर्थ पे आई तो माना जाता है 400 मिलियन ईयर एगो पहले ये आई थी, राइट। इनका जो एंडोस्केलेटन होता है वो कार्टिलेजिनस का बना होता है, यानी कि बोन्स का बना होता है। जॉट पाया जाता है, जबड़े पाए जाते हैं। Well developed pectoral, pelvic fins and powerful tail fin पाया जाता है, राइट। स्किन रफ होती है, रफनेस की वजह होती है न्यूमरस Placoid स्केल का पाया जाना, राइट। और यहाँ पे एक डायग्राम आपको दिखाएगा डॉग फिश का, जिसे हम कहते हैं स्कोलियोडॉन, राइट। यहाँ पे आपको ये टेल नजर आएगा, राइट। आगे का पोर्शन हेड नजर आएगा, हेड पास माउथ है, यहाँ पे हमारा आई प्रेजेंट है, डॉर्सल फिन यहाँ पे प्रेजेंट है एंड पेल्विक फिन भी यहाँ पे प्रेजेंट है एंड पेक्टोरल फिन भी प्रेजेंट है, साथ ही साथ कॉडल फिन भी प्रेजेंट है, राइट। और इसका जो ये अंदर वाला पार्ट है ये बोन्स का बना हुआ है, यानी कि ये कार्टिलेजिनस का बना हुआ है, बोनी फिशेस कहा जाता है इन्हें, राइट। नेक्स्ट आगे चलते हैं और यहाँ पे, right, the evolution of jaws is an example of evolutionary modification of existing structure to perform new function. तो नए फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए इवोल्यूशनरी मॉडिफिकेशन होना जबड़ों में ज़रूरी है, right. Jaws are modified gill arches and allow the exploitation of new roles in the habitats. ये जॉ जो होते हैं इन्हें नए नए रोल्स निभाने में हैबिटेट्स के अकॉर्डिंग मदद करते हैं। प्रीडेटर्स विद पावरफुल जॉ, ये एक ऐसे प्रीडेटर्स हैं जिनके पास पावरफुल जॉ होता है, मजबूत शक्तिशाली जबड़े होते हैं। There are two classes of jaw fish, और यहाँ पे दो क्लासेस होते हैं इस जॉ के आधार पे, राइट। पहला है the cartilaginous fishes and second होता है हमारा द बोनी फिशेस। हमने अभी आपको बताया भी बोनी फिशेस हो गए, कार्टिलेजिनियस फिशेस हो गए, इनमें ये पाया जाता है, राइट। इसे रेज कर लेते हैं एंड आगे चलते हैं।
यहाँ पे आपको डायग्राम दिखाएगा, यहाँ पे आपको डायग्राम दिया गया है, दिखाया गया है, राइट। यहाँ पे आपको नजर आएगा अर्ली जॉ फिशेस हैं यहाँ पे, राइट, ये वाले जो हैं, और यहाँ पे आपको नजर आएंगे गिल आर्चिस, ये आपको नजर आएगा गिल स्लेट, राइट, और ये आपको नजर आएगा मॉडर्न जॉ फिशेस, राइट। तो ये जो थे पहले की जो फिशेस हैं अर्ली जॉ फिशेस में, राइट, प्लेकोडर्म जिसे कहा जाता था, उनके अंदर आप देखेंगे जॉ ये, राइट, कैसे नज़र आ रहा है आपको, थोड़ा सा यहाँ का स्ट्रक्चर जो है फ्लैट नज़र आ रहा है, और यहाँ पे देखेंगे आप पॉइंटेड रूप में, राइट, यहाँ पे क्या है पॉइंटेड रूप में इस वाले एरिया में, अगर मैं आपको पॉइंटर लेके जाऊँ, ये वाला एरिया जो है माउथ वाला एरिया, यहाँ पे तीत नज़र आ रहा है, राइट, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया जो है यहाँ पे, यहाँ पे जो एरिया है, यहाँ का तीत आप देखिए कैसे नुकीले निकले हुए हैं, राइट। गिल, गिल स्लिट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ आपको नज़र आएंगे थिन रूप में है, बट ये वाला जो एरिया हमारा पोर्शन है यहाँ पे क्या है, थिक है, मोटे मोटे गिल स्लिट नज़र आ रहे हैं, राइट। तो ये है वो डिफरेंस है जो हमें नज़र आते हैं बोनी फिशेस में एंड कार्टिलेजिनस फिशेस में, जो कि मॉडर्न जॉ फिशेस कहलाती है, right. So they have jaw lot of teeth, और ये इनके पास ऐसा जॉ होता है जिसमें बहुत सारे टीथ पाए जाते हैं, पेयर्ड फिन्स पाई जाती है एंड कार्टिलेज का बना हुआ एंडोस्केलेटन पाया जाता है। Cartilaginous fish first appear during the Devonian period of expanded in diversity during the Carboniferous and Permian before nearly disappearing during the great extinction the occurred near the end of the Permian. तो कहा जा रहा है ये जो कार्टिलेजिनस फिश हैं सबसे पहले सबसे पहले अपीयर हुई थी ड्यूरिंग डिवोनियन पीरियड, राइट। तो डिवोनियन पीरियड में अपीयर हुई एंड इनकी डाइवर्सिटी जब है ये कब एक्सपेंड हुई, कार्बोनिफेरस एंड पर्मियन, कार्बोनिफेरस के टाइम हुई एक्सपेंड एंड पर्मियन से पहले हुई, राइट। सो यहाँ पे लिखा हुआ है पर्मियन बिफोर नियरली डिसअपियरिंग, तो एक्सपेंड हो जाता है कार्बोनिफेरस के टाइम में एंड डिसअपियर कब होता है, पर्मियन पीरियड में होता है, पर्मियन पीरियड में होता है disappear, right. A large group of cartilaginous fish still survive today. तो ये जैसा कि हमने पढ़ा ये बहुत ही पुरानी फिशेस हैं, राइट, प्रिमिटिव फिशेस हैं, लेकिन आज के समय में बहुत सारी ऐसी फिशेस हैं जो सर्वाइव करती हैं। क्या करती हैं, सर्वाइव करती हैं, right. And is an important part of the marine fauna, और ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है मरीन फौना के लिए, राइट।
This fish have to seven gill slits. In fishes के पास सेवन गिल स्लिट्स पाए जाते हैं both side of the pharynx and lack the gill covers found in bony fishes. तो कार्टिलेजिनस फिशेस के अंदर क्या है? Chondrichthyan, the chondrichthyan body is covered epidermal placoid, right, जिसे हम कहते हैं टूथ लाइक। इनकी जो बॉडी है एपिडर्मल प्लेकॉइड से, एपिडर्मल प्लेकॉइड स्केल से कवर्ड रहती है, जिसे टूथ लाइक कहा जाता है। और जब डेवलपमेंट की स्टडीज़ की गई इसके अंदर, राइट, तो पता क्या चला, इनके जो स्केल्स हैं, राइट, वो बड़े बड़े हैं। और किसमें देखा गया? शार्क के टीथ में देखा गया। Placoid Scales के बने हुए बड़े बड़े क्या हैं, स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, टीथ प्रेजेंट होते हैं, right. The largest shark are filter feeders, not the predators of Hollywood movies. Basking and whale shark eat tons of crustaceans. अब इसका मतलब क्या है, क्रस्टेशियन बड़ा है, इसका मतलब होता है स्मॉल क्रिल्स एटसेट्रा, राइट। इसमें प्रॉन्स वगैरह भी आते हैं हमारे, इसमें प्राउन्स भी आते हैं हमारे, right. Filter from the water. The next point है the largest shark are filter feeders, filter feeders है and not the predators of Hollywood movies, right. अब basking and whale shark eat tons of crustaceans like small krills etcetera. Filter from the water, right, water से फिल्टर है। Most shark are fast swimming. हमने ये देखा है कि ऐसा अक्सर सुनने को मिलता है कि जो शार्क होती है थोड़ी सी स्लो होती है, राइट, बट ऐसा नहीं है, ये इनका स्विमिंग जो होता है बहुत ही फास्ट होता है, राइट। ओपन सी प्रीडेटर्स हैं ये, समुद्र में खुले रूप में शिकार करती हैं। The great white shark feeds on dolphins, और ये जो ग्रेट वाइट शार्क है वो डॉल्फिन्स तक को खा जाती है, राइट। सी लॉयंस है हमारे पास एंड सील्स हैं। समटाइम ऐसा भी होता है जो कि जो शार्क है इन्हें फीड कर जाती है, right. In other word anything is wants to, दूसरे शब्द में जो उन्हें सही लगे वो सबको खा लेती हैं, उन्होंने सबको फीड कर जाती हैं, राइट। चाहे वो ह्यूमन ही क्यों ना हो, अगर उनके पाले में आ गए तो उन्हें क्या करेगी, वो फीड कर जाएगी, राइट। नेक्स्ट, अभी तक हमने जो देखा अगर हम उसे कुछ, अ, वर्ड्स में समराइज करें तो ये इस प्रकार होगा कि जो टीथ है वो कैसा है, इन लार्ज Placoid Scales का है, and teeth form in actively growing skin area in mouth. ये जो टीथ है स्किन एरिया में माउथ में क्या है, एक्टिवली ग्रोइंग होता है, यानी कि लगातार ग्रो होता रहता है, और just behind upper lower jaw, right. Skin grow, teeth pushed over edge, over edge of jaw and increase in size. Size में ऐसे बड़े होते रहते हैं पुश करने के बाद। टीथ वॉर्न रीएब्जॉर्ब और लॉस्ट, तो टीथ वॉर्न जो है क्या वो रीएब्जॉर्ब भी होता है और लॉस्ट भी होता है।
In rays teeth fuse to form bony plates. Rays में देखा गया है कि जो तीथ है वो फ्यूज होकर के बोनी प्लेट्स बना लेते। सो, अभी हम आते हैं वापस अपने मेन पॉइंट में। अभी तक हमने जो देखा वो बेसिक इंफॉर्मेशन था, ये जो हमारे पास कॉन्ड्रिथिक्स क्लास है उसके बारे में, राइट, उनके फिशेस के बारे में, राइट। आगे चलते हैं। यहाँ पे आपको नजर आएगा पेयर्ड फिन्स, राइट, और यहाँ पे आएगा आपके पास मूवेबल जॉस जो कि वेल डेवलप है, राइट। तो ये जो है तीत नज़र आ रहे हैं हमारे पेयर्ड फिन के साथ, और यहाँ पे मूवेबल जॉ ये नज़र आ रहा है आपको, यही प्लेकॉइड स्केल का मॉडिफिकेशन का एक एग्जाम्पल है, इस प्रकार से पाया जाता है फिशेस में, राइट। ये जो फिन्स हैं ये भी प्लेकॉइड स्केल्स के बने हुए हैं। अभी आगे आगे हम देखेंगे कैसे ये होता है। नेक्स्ट है Placoid Scales ऑफ शार्क। जो हमने आपको बताया कि प्लेकॉइड स्केल शार्क कैसा है तीथ में और उसकी बॉडीज में, तो इस प्रकार का नज़र आएगा आपको। और these fishes have teeth like scales called denticles. तो वही बात हमने स्टार्टिंग में आपको बताई थी, ये ऐसे फिशेस में क्या होता है, दांतों की जैसे स्केल पाए जाते हैं, राइट, जिसे हम डेंटिकल्स कहते हैं। ये दांत जैसे नज़र आ रहा है आपको, जो यही क्या है स्केल है इनका, जो कि प्लेकॉइड स्केल्स का ही है। स्ट्रक्चर में ये सिमिलर होते हैं, राइट। स्ट्रक्चर में कैसे हैं ये, और सिमिलर है दांत के जैसे ही, राइट। आगे चलते हैं, तो यहाँ पे कुछ डायग्राम नज़र आएंगे आपको। ये वाला जो पोर्शन नज़र आ रहा है दांतों के दांत में, ये जो नज़र आ रहा है आपको तीत में, यही प्लेकॉइड स्केल का ही है। एंड यहाँ पे ऑल्सो आपको ये नज़र आएगा ये वाला पार्ट, राइट। नेक्स्ट चलते हैं। दूसरा जो हमने हम दूसरा जो हमने पढ़ना है उसका नाम है स्टिंग्स, राइट। मॉडिफिकेशन है ये भी प्लेकॉइड स्केल का, जिसे हम कहते हैं स्टिंग्स, राइट। तो स्टिंग रे फिशेस में स्टिंग पाया जाता है, राइट। और ये जो स्टिंग होता है प्लेकॉइड स्केल का क्या होता है, मॉडिफिकेशन होता है, राइट। अच्छा, यहाँ पे हमें पता होना चाहिए जो डायग्राम नज़र आ रहा है, राइट, ये तीन डायग्राम हमने लिए हैं, ये स्टिंग रे का डायग्राम है, अलग-अलग स्पीसीज है उसकी, बट इसमें खासियत क्या है, ये स्टिंग अगर इसका आपको लग गया तो कई सारे सिम्टम्स हैं इसके, राइट। उसमें एब्डोमिनल पेन भी शामिल है, डायरिया भी शामिल है, राइट। तो किसी एक पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे कि जब स्टिंग रे आपको स्टंग कर ले तो क्या-क्या इसके नुकसान हैं, कैसे पता चलेगा और क्या-क्या इससे हो सकते हैं और बचने के उपाय क्या हैं, राइट। तो अभी के लिए इतना रहने देते हैं, राइट। आगे चलते हैं।
थर्ड नंबर आता है हमारा सौ तीथ, राइट। बेसिकली हम मात्रा नहीं लगेगा यहाँ पे, सौ रहेगा, राइट। तो यहाँ पे जो सौ फिशेस होती हैं इनमें लेटरल रोस्ट्रम में जो तीत पाए जाते हैं, राइट, ये प्लेकोइड स्केल का एक मॉडिफिकेशन होता है। जैसे कि कॉमन एग्जांपल देखा गया प्रिस्टिस में, राइट। ये जो फिश नज़र आ रही है प्रिस्टिस है, राइट। आप देख सकते हैं और लॉयन फिश में पाया जाता है ऐसा ही। तो ये जो है, ये जो दांत नज़र आ रहा है आपको, जो ये तीत नज़र आ रहा है, ये कितने खतरनाक नज़र आ रहे हैं, राइट। सो यहाँ पे ये जो रूप मॉडिफिकेशन है, ये जो तीत का इतना बाहर निकला हुआ, नुकीला निकला हुआ, इतनी सारी मात्रा में, इतने अमाउंट में, इतने नंबर्स में, यही मॉडिफिकेशन है किसका, प्लेकोइड स्केल का, राइट। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा फोर्थ नंबर, जिसका नाम है फिन स्पाइंस, राइट। तो देखा गया है स्पाइनी डॉग फिशेस के अंदर जो भी प्रत्येक डॉर्सल है, राइट, हर एक डॉर्सल में, डॉर्सल फिन में एक स्पाइन या शूल पाया जाता है। बेसिकली हम शूल को इंग्लिश में स्पाइन कहते हैं, तो आप स्पाइन या शूल दोनों कह सकते हैं। और ये भी क्या है, एक प्लेकोइड स्केल का मॉडिफिकेशन ही है, राइट। जैसे कि यहाँ पे देखिए स्पाइन डॉर्सल फिन है, ये वाला जो पार्ट है ये भी क्या है, ये भी प्लेकोइड स्केल का ही है। ये है ट्रिगर स्पिन, ये स्प्लिट है, ये सिंगल स्पिन है, सिंगल स्पाइन है, एंड ये ट्रेलिंग डॉर्सल फिन है, राइट। और ये एक एग्जांपल है हमारा स्पाइन का, फिन स्पाइन का, राइट। सो आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट जो आता है हमारा लास्ट, जिसका नाम है गिल रैकर, राइट। ये गिल रैकर है क्या? कुछ कार्टिलेजिनस फिशेस में देखा गया है उनकी जो इंटरनल गिल स्लिट होती हैं, राइट, तो इंटरनल गिल स्लिट को प्रोटेक्शन देने वाली गिल रैकर्स भी Placoid Scales का एक मॉडिफिकेशन है, उसका एक रूपांतरण रूप है, राइट। सो यहाँ पे हमने डायग्राम लिया है, गिल रैकर नजर आएगा आपको यहाँ पे, और ये माउथ वाला एरिया है, right, the first gill arch जिसे कहते हैं, ये गिल आर्च है इसका, और ये गिल रैकर है, इसी के बारे में हम बात कर रहे हैं, right. Then next second diagram यहाँ पे ये वाला पार्ट आपका गिल फिलामेंट का हो जाएगा, राइट। ये गिल आर्क है अंदर में ये वाला पार्ट, राइट, और यहाँ पे आपको नजर आएगा गिल रैकर जो बाहर की ओर निकला हुआ है, राइट। उसके बाद एक और डायग्राम हमने लिया इसी का, diagrammatic representation of two forms of fish gills, एक हेड एरिया में एक टेल एरिया में, राइट। हेड एरिया में देखें तो गिल रैकर्स नजर आ रहे हैं, ये वाला पार्ट जो है गिल रैकर्स का है, राइट, ये वाला पार्ट जो है हमारा गिल आर्क नजर आएगा यहाँ पे आपको, ये व्हाइट वाला जो एरिया है, राइट। एंड गिल फिलामेंट्स ये रेड कलर में होते हैं और बहुत ही ये आपको जो एरिया नजर आ रहा है घना हुआ सघन एरिया, ये है गिल फिलामेंट्स का, right. Then next tail area में अगर हम देखें, राइट, तो टेल एरिया में आपको नजर आएगा यहाँ पे ये गिल रैकर्स, ये नज़र आ रहे हैं आपको बाहर की ओर निकले हुए, उभरे हुए, राइट। गिल आर्क है ये वाइट वाला एरिया ही, एंड फिर उसके बाद गिल फिलामेंट है ये वाला एरिया, राइट। सो ये जो डायग्राम था ये बता रहा है गिल रैकर्स के बारे में, राइट। सो आज के वीडियो में बस यहीं तक हमने देखा है, गिल रैकर्स देख लिया हमने, फिलामेंट देख लिया, राइट। तो हमने मॉडिफिकेशन पढ़ लिया आज। कुछ चीज़ें और बची हुई हैं, लास्ट जो चीज़ें हैं, राइट, जिसमें हमने आपको बताया था कि एक रिकैप हम ले लेंगे। सो गाइस ये जो वीडियो है, राइट, ये पूरा वीडियो जो है ये तीन पार्ट्स में हमारा बना है, राइट। तो ये तीन पार्ट्स अगर आपको देख रहे हैं, हमारा प्लेलिस्ट मौजूद है चैनल में, जा करके प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको। तो पहले पार्ट से स्टार्ट करिएगा देखना, then next second part देखिएगा, उसके बाद इस पार्ट को देखिएगा, राइट। ये सेकेंड पार्ट है जो अभी आपको स्लाइड नज़र आ रही है। तो ये सेलेक्ट, सेकेंड पार्ट हमने दो तीन दिन पहले ही पढ़ा था, राइट। तो आपको क्या करना है, आपको इस, अ, तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं ऑलमोस्ट हमारा ये फिशेस का स्केल्स कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट हमारा फेदर्स है, फिर हेयर है, और उसे हमें पढ़ना है, राइट। तो अभी हम देखते हैं जल्द से जल्द उसे हम पढ़ लेंगे। तो अभी तक आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी नोटिफिकेशन होगी, अपडेट होगा आपको मिल सके, राइट। उसके बाद जो भी डाउट्स आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, राइट। तो कमेंट करके अपना नाम और शहर का नाम जरूर बताइएगा आप देख कहाँ से रहे हैं वीडियो को, राइट। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो तब तक के लिए thanks lot for watching.